घर से बाहर निकलकर रास्ते पे अगर आप टू व्हीलर्स देखना शुरू करेंगे तो हर थर्ड या फोर्थ गाड़ी आपको होंडा एक्टिवा नजर आएगी। इस साल एक्टिवा ने 2.5 करोड़ यूनिट सेल करते हुए अपने आप को इंडिया का सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेलिंग स्कूटर ब्रांड बना लिया है। लेकिन ये टैग वैसे भी उनके पास पहले से था, लेकिन इसके अलावा वो इंडिया की हाईएस्ट सेलिंग टू व्हीलर बन गई स्प्लेंडर को पार करते हुए, और इसके साथ साथ दुनिया की सबसे हाईएस्ट सेलिंग स्कूटर भी बन गई अगर हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की बात करें तो। यानी इसका सक्सेस तो कोई डिनाई नहीं कर सकता। लेकिन किस तरीके से एक बाहरी कंपनी इंडिया के अंदर आकर एक स्कूटर मार्केट को डोमिनेट करती है और किस तरीके से इंडियन साड़ी का इसके अंदर काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही, इसी चीज़ को आज हम जानेंगे। एक्टिवा लॉन्च हुई साल 2001 में और उसके पहले भारत का स्कूटर मार्केट काफ़ी अलग हुआ करता था। Bajaj Chetak, M A T, Luna scooters के नाम पे इंडिया में सिर्फ यही चीज़ें अवेलेबल थी, लेकिन इनमें कई सारी बेसिक दिक्कतें थी जिन्हें लंबे समय तक मैन्युफैक्चरर्स ने एड्रेस नहीं किया और इन दिक्कतों के साथ में ही इनका सेल होते रहा कई सारे सालों तक। पहली दिक्कत जो इन सारी गाड़ियों में थी वो थी डिफ़िकल्टी इन यूजेज। अगर आपने कभी चेतक या स्पेशली लूना चलाई होगी तो आप जानते हो कि इन्हें चलाना कोई आसान बात नहीं है। इन्हें चलाते समय आपको पहले किसी एक्सपीरियंस बंदे से ट्रेनिंग की ज़रूरत पड़ती है। बाद में जैसे आप कहते हो कि आपका हाथ बैठ गया है, उस सिचुएशन तक पहुंचने तक आपको एटलीस्ट 10 से 15 दिन ट्रेन होने की ज़रूरत है और उसके बाद में ही इनमें से कोई भी गाड़ी को आप ठीक से चला सकते हो। इसके अलावा ये गाड़ियाँ काफ़ी हैवी थी, ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं थी। शुरुआत में ये गाड़ियाँ रिलायबल भी नहीं हुआ करती थी, लेकिन बाद में ये रिलायबल बन गई और माइलेज भी इनका ठीक हो गया। लेकिन फिर भी ये जो बेसिक दिक्कतें थी उनके वजह से इनका टारगेट डेमोग्राफिक बहुत क्लियर हो गया था कि सिर्फ ओल्डर मेल्स या बेसिकली अंकल्स ही इन गाड़ियों को खरीदते थे और वही इन्हें चलाते भी थे। जबकि एट द सेम टाइम लड़कियों के लिए, औरतों के लिए, बूढ़े लोगों के लिए और कॉलेज में जाने वाले बच्चों के लिए कोई भी अच्छा ऑप्शन इंडियन मार्केट के अंदर अवेलेबल नहीं था। जब 1984 में हीरो के साथ में जापानीज होंडा ने टाई अप किया, तब आने के बाद में तुरंत उन्होंने इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ा गैप आइडेंटिफाई किया टू व्हीलर मार्केट के अंदर। दोस्तों जापान भी एक ऐसा मार्केट है जहां पर एक टाइम पे टू व्हीलर्स बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हुआ करती थी, लेकिन इंडिया में उन्होंने ऑब्जर्व किया कि लड़कियां ऑलमोस्ट गाड़ियां चलाती ही नहीं है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं था कि उन्हें गाड़ियों की ज़रूरत नहीं है। और इसी टाइम पर होंडा ने एक प्लान पर काम करना शुरू कर दिया। यहाँ पर क्लियरली एक चीज़ होंडा ने आइडेंटिफाई की थी कि इंडियन मार्केट के अंदर जो भी टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर्स है वो जब भी कोई गाड़ी डिज़ाइन करते हैं उस टाइम पर चाहे उसकी स्टाइलिंग हो, वेट हो, उसकी फीचर्स हो, वो सिर्फ और सिर्फ लड़कों के हिसाब से डिज़ाइन की गई थी। आखिर में लंबे समय तक हीरो के साथ में काम करने के बाद में 2001 में पहली होंडा एक्टिवा लॉन्च की, जिसके ऊपर इन्होंने काफ़ी डीप रिसर्च की थी और बेसिक प्रॉब्लम्स जो टू व्हीलर मार्केट के अंदर थी वो इन्होंने सॉल्व कर दी। पहली बात, इन्हें चलाना बहुत ईजी था।
सेंट्रीफ्यूगल क्लच होने के कारण किसी को भी गियर्स की नॉलेज रखने की यहाँ पर जरूरत नहीं थी। मैनुअल क्लच यहाँ से पूरी तरीके से हट गया था, जिसके कारण अगर कोई साइकिल भी चलाना जानता था और Scooter का वेट हैंडल कर पाता था, वो 10 से 15 मिनट के अंदर एक्टिवा जैसी गाड़ी चलाना सीख सकता था और 2 से 3 दिन में उसे चलाने में एक्सपर्ट भी बन सकता था पब्लिक रोड्स पर। और ये चेतक या एमईटी के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा रेवोल्यूशनरी था, क्योंकि एक्टिवा लाइट वेट थी, छोटी थी, इसकी सीट और लेग पोजीशन कुछ इस तरीके से थी कि इसके ऊपर चढ़ना उतरना कंफर्टेबल था और क्योंकि बीच में गैप था तो साड़ियाँ पहनने वाली लड़कियाँ, बूढ़े लोग, धोती, लुंगी, इन जैसे कोई भी ट्रेडिशनल इंडियन अटायर के साथ में भी बहुत ही ईजिली इन गाड़ियों को चलाया जा सकता था। एक काफ़ी ज़्यादा safe, secure trunk, modern design, कई सारे फीचर्स होने के कारण होंडा एक्टिवा तुरंत ही लोगों की पसंद बनना शुरू हो गई और यहाँ पर होंडा ने भी सही गेम खेला। अगर आपको 2010 के पहले के Scooter कमर्शियल्स याद होंगे तो आपको अच्छे से याद होगा कि उसे इस तरीके से टारगेट किया जाता था कि कोई भी इन्हें चला सकता है, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, कॉलेज जाने वाले बच्चे हो या फिर ओल्डर जनरेशन के एडवर्टाइजेस में टारगेट किया जाता था। और इसके वजह से तीन साल के अंदर ही एक्टिवा ने 2003 तक एक मिलियन यूनिट्स बेच दी और एक्टिवा एक फैमिली व्हीकल बन गई। इंडियन सोसाइटी में हुआ यह करता था कि जो घर पे गाड़ी होती थी मोस्टली उसे घर के अंदर एक या दो ही लोग चलाते थे, लेकिन एक्टिवा एक ऐसा व्हीकल बन गई जो घर में कोई भी चलाता था, अपने किसी भी काम के लिए वो इस्तेमाल कर सकते थे और सभी को काफ़ी ज़्यादा ईजी था इसे चलाने के लिए। इसके अलावा जो बेसिक्स थे, इंजन एफिशिएंसी, रिलायबिलिटी और माइलेज के मामले में ये भी एक्टिवा ने ठीक से हिट किए। और साल 2008-9 तक ना सिर्फ एक्टिवा ने इंडियन Scooter मार्केट को डोमिनेट करना शुरू कर दिया, बाकी कॉम्पिटिटर्स को पूरी तरीके से हटा दिया, लेकिन इंडिया के Scooter मार्केट को ही बढ़ा दिया। कहने का मतलब ये है कि होंडा एक्टिवा इतनी ज़्यादा अपीलिंग थी कि जो पूरी तरीके से बाइक्स के द्वारा डोमिनेटेड टू व्हीलर मार्केट बनने लगा था लेट नाइन्टीज में, वो फिर से होंडा एक्टिवा ने एक्सपांड करना शुरू किया और धीरे धीरे एक पॉइंट तक ये मार्केट 30-70% रेशियो तक भी पहुंच सका था। यानी हर 100 टू व्हीलर्स जो सेल होती थी उसमें से 30 टू व्हीलर्स हुआ करती थी और उनमें से भी ऑलमोस्ट सारी की सारी हुआ करती थी एक्टिवा। जापानीज कंपनी होने की वजह से होंडा ने कई सारे अपने पेटेंटेड टेक्नोलॉजीज जापान से इंडिया में आउटसोर्स किए और उन्हें इस्तेमाल करते हुए काफ़ी लंबे समय तक बाकी अपने कॉम्पिटिटर से वो ऊपर रहे। स्टोरी में चेंज आने शुरू हुआ साल 2010 में, जब हीरो और होंडा ने सेपरेट होने का डिसीजन लिया और दोनों कंपनी सेपरेट हो गई। उस टाइम पर टू व्हीलर मार्केट के अंदर पूरी तरीके से आप कह सकते हो एक मोनोपोली ही थी हीरो होंडा की, जिसके वजह से इस सेपरेशन के बाद में मार्केट में नई अपॉर्चुनिटीज खुलने लगी। बेसिकली मोनोपोली टूट गई थी। टीवीएस, सुजुकी इन जैसी कंपनीज ने यहाँ पर बड़ी अपॉर्चुनिटीज देखी और तुरंत अपने भी मॉडल्स यहाँ पर लॉन्च करना शुरू कर दिए, जिसने होंडा के मार्केट को अफेक्ट किया। आज जो दूसरे कॉम्पिटिटिव स्कूटर्स आप देखते हो होंडा एक्टिवा की लाइन में, वो इसी समय पर आना शुरू हो गए थे। लेकिन फिर भी होंडा एक्टिवा ने अपनी पोजीशन मेंटेन की और 2013 तक वही मार्केट में डोमिनेट रहे, जब फाइनली जाकर वो टाइम आया कि कंपटीशन इतना बढ़ गया था कि मार्केट शेयर होंडा एक्टिवा का कम होना शुरू हो गया। अब बाकी टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर्स ने भी कुछ चीज़ें क्रैक कर ली थी, चाहे वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी हो, ज़्यादा बेहतर इंजन हो, माइलेज हो या फीचर्स, इन जैसी चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए होंडा एक्टिवा के मार्केट को वो ईट अप करने लगे और इसका मार्केट शेयर कम होने लगा। अगर आज के डेट की बात करें तो एक्टिवा के सेल्स काफी अच्छे हैं, ये आज भी बहुत बड़े नंबर पर सेल होती है और होंडा का सबसे प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट रहा है ये Indian मार्केट के अंदर। लेकिन अगर शेयर की बात करें तो बाकी कंपनीज ने भी अच्छी पोजीशन यहाँ पर बना ली है और आज की डेट में ऐसा नहीं है कि अगर आपको सिर्फ Scooter खरीदना है तो सिर्फ और सिर्फ एक्टिवा एक अच्छा ऑप्शन है, लेकिन फिर भी इसकी रिलायबिलिटी और हिस्ट्री की वजह से लोग इसे अच्छा प्रेफरेंस देते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलेंगे अगले वीडियो में।